आज की क्लास में हम बात करेंगे look-up method हम look-up के बारे में complete knowledge आपके साथ दिखेंगे एक्जाम्पल के लिए वी look-up होता क्या है वी look-up जिसे generally उसका पुलाव यूज करते हैं लेकिन हम पुड़ा-पुड़ा look-up method के ऊपर discuss करेंगे में पस data है जो कि आप देख सकते है डेटा में एक ID है तो वी look-up काम क्या होता है किसी particular ID के बिहाफ पे data को look-up करना तो कैसे कर सकते है look-up चली look-up की possibilities को जानते हैं फिर इसके बाद हम इसके tricks के बारे में जानेगे मैंने आप लगाया वी look-up इसको select किया data में चले गाए data में हम data को select किया तो आपकी जो look-up वैलू है वह पहले होना चाहिए और यहां तक मुझे idea है कि आप वी look-up का इस्तिमाल करते होंगे राइट रविंजी करते हैं वी look-up का इस्तिमाल चले जनली आप वी look-up को जाने कि वी look-up में सबसेदा problem क्या होता है सबसेदा problem होता है जब हमें इस तरह से पूरा data निकालना हो तो column नंबर जो लिखना होता है उसमें problem आपको एक-एक करके लगाना पड़ता है क्या यह होता है मैं तो क्या इसको इसको bypass किया जा सकता है इसके कई तरीके हैं बैपास करने के क्या तरीका है तो हम basic to advance दोनों तरीके के बारे में बात करें है है ठीक है सबसे पहला तरीका है कि जो कॉलम के नम्ब नेम है और नमबर को identify करके आप डेटा के ऊपर इस तरह से लिख दे और वी लुक अप लगाते हैं हमें उसको select कर ले पहला तो यह है आगे करने से पहले हमें को फिड करना हुगा करने से पहले हमें इसको करेंगे और इसको ड्राइग कर दिज़िए इसको नमबर फॉर्मेट कर लिए ताकि डेट वाला फॉर्मेट हड़ जाए दूसा तरीका है जैसे मैंने देखा कि मेरा यह सिक्वेंसली है और यहां भी सिक्वेंसली है ठीक है हमारे पास एक फॉर्मुला होता है क्या होता है क्या करता है कि जिस कॉलम को सेलेक्ट करते हैं उसी कॉलम का नमबर देता है और वी लुक अपको फिरी चाहिए तो क्यों न हम वी लुक अप लगाते हैं समय कॉलम कर इस्तमार करें कॉलम का कॉलन ब्राइकेट ओपन कॉमा जीरो अब इसको आगे ड्रैक करने से पहले वही काम करेंगे जो कि मैंने उपर किये फ्रीज करना तो दो चीज़े हो गए एक तो मैंने बोला है कि उपर डाल दीजी दूसरा मैंने बताया कि कॉलम डाल दीजे ठीक है कि तीसरा आप क्या करें कि पहले सारे के सारे कॉलम नंबर को आब एकमा नोड के लिए से ऊपर नोड किए थे नो वो करें तो कि हम टाइब नहीं करना साथ है श्तमाल नियां फीन लगाएंगे फूरुप लगाते समय डेटा को सेलेक्ट किये और कि यहां पे सेलेक्ट करना बोल गया इसको सेलेक्ट किया और करनी वाइकेट में सारे कुलम लिख देते हैं को मा थरी को मा फूर को मा फाइप सीफ्ट एक अब और बताता हूं लगाया वी लुकाप इसको सेलेक्ट किये और डेटा में चले गए डेटा में डेटा को सेलेक्ट किये सारे कॉलर नूबर आपको सेलेक्ट की जूरत नहीं है और अपने हिसाब से डाले ठीक्ट करेंगा अब इस यह और मैंने देखा कि जो सीक्वेंस डेटा में यहां है वही सेम स्क्वेंस मेरे डेटा में हुआ है तो मैं यहां कपये अुकप विलगर गाशना हो एकस NICK फॉर्मुला है एकस लुकाब डेटा में गये है डेका को और यह को मार एशना डेटा पूरा स्लेक्ट नहीं करना होता है इसमें आपको स्रिप्त लेटकर करेंगे जिसमें आपका मैच करना है और दूसरा ओ कॉलम से लगेजें जो की रिजल्ड देना है ठीक है समिप के तरह बिल्कूल कि ऐसे आपका जो एट का वैल्लू है जो आयरी डंबर हो कहां मैं चोगा तो एक रिजल्ट का चाहिए तो बी कॉलम का चाहिए अब इसमें मैं एक कॉलम को कर देता हूं और बी को छोड़ देता हूं चोड़ ड्रैप करेंगे तो सी डी इए फ़ने आप बतलेगा तो इसका इस्तमाल कर सकते हैं कि कि अब कि अब का और फैदा हुआ अब कि वी लूक अप में मैं यहां पर दिया 51 अब डिक हाजाए यहां पर 500 विश्चर आजाए कि प्लिक दिर करें लिए हमें क्या यूज़ करना होता है इस एर्र फॉर्मुला इस एर्र हमने बोला कि भाई जो एर्र आयते हैं पर ब्लैंक शो कर दिया क्या कि यहां भी हम लगाएंगे इस एर्र लेकि एक्स लुक अपने यहीं पर आपको दिखाएगा इसी के अंदर में आता है कि इस नॉट फॉन तो मैंने आपने कर दिया ब्लैंक तो अगर यहां पर 500 करूंगा तो अर्टमेटिकली देखी ब्लैंक हो गया मैं ड्रैक नहीं किया था ड्रैक करता हूं एक पर ठीक है सर न इस दो ब्लैंक दिख जाएगा लियर है अब यहां पर आता है कि मेरा जो है ना चेंज होते रहाते हैं कभी कुछ मांग देते कर दो कि अभी उन्हें ने भीजा लिए जोन क्वांटिटी के टेगरी और वैलू दे दो एक से कावन नुमर कर देड़ेट में बोलेगें कि तो रिजन देने पर फिर मुझे अगर नॉर्मल लगाऊंगा फूर मुझे चेंज करने पड़ेंगे पूरे से पूरे वी लुकाप को क्या है यहां पे एक मैच फॉर्मूला होता है कि हेडिंग को मैं स्लेक किया और डेटा में चलेगा और डेटा के अंदर जाके हम मैच कर कर दिये तो मैच क्या करता है बिलकूर करता है कि लुकाप करता है लुकाप करके बताता है कि रेटा है अगर है तो इसका रो या कॉलन नंबर के दोनों जलता है तो यहां हम लगाएं और इसको सेलेक्ट करें डेटा में चलेगा है अब यह चीज एक्स लुकाप से नहीं होगी कतना भी एक्स लुकाप फॉर्मूला आ गया है लेकिन वी लुकाप की जरुवत तो पड़ेगी समझे अब किसी ने मुझे बोला कि सर मैं चालेंज करता हू लोकि गों की लुकाप यह यृइन का पर दखेंगे अब इसका कॉलम को मैनोली च्राइक करना बड़ेगा अ कुछ करना पड़ेगा जिस एक्स लुकाप में इसको मान लेजी है कि एक्स लुकाप लगां तो मुझे मैनुवली चेक करना यह जाना यह तो च्रूटी कहीं आईडी को मैश करना है तो आईडी मैश करना राइट मुझे रीजन चाहिए तो बी वाइब का दीजन का करकर जो कि यह है के कॉलर नमबर देना पड़े गगा जगा तो फिर एटो मैश इंडेक्स लगा तो च इसके लिए 13 आया इसके लिए मुझे फॉर्मा लगाना पड़ेगा एड्रेश क्या लगाना पड़ेगा एड्रेश हमने यहां पे रोन नमबर वान और कॉलर नमबर यहां पर सेलेक्ट कर लिए तो यह आपको एम वन बना देगा क्या बना देगा अब यहां पर कॉमा करके हमने जीरो कर दिया इसका लेफ्ट का लगाऊंगा लगाऊंगा लेफ्ट जिससे ए निकले मुन निकले आएगा फिर इसी फॉर्मले को सेलेक्ट किया कॉपी किया इसके साथ कॉनकेट करूंगा ए श्लैस और ए बनाऊंगा इसके साहत मैं डेटा कॉलन एड़ करूंगा इस तरह से ठीक है फिर यहां पर क्या करूंगा इंडारेक्ट फॉर्मुला लगाके इसको कॉल करूंगा समझे इससे पेटर तो बी लुक अब अब सोचिए कि आपके को असा बेटर लगा एक्स लुक अप लगा अब चलिए आप एक्स लुक कप के बारे में बात करते हैं डेटा अगर आपका इस तरह से अब यहां पे मेरा डेटा वर्टिकल था तो वी लुक अप लगा लिया और सड़ली होरिजेंटल हो गया मतलब कि आप जो एक सो छे नमबर आईडी है मुझे पॉलन में डुनने हैं रो में नहीं यहां दो फॉर्म में लगाए जा सकते हैं पहला कि मैं यहां पे लगाऊं यहां पे आपको बाकी बिल्कुल सेब यहां फिर आप एच लुक अप लगा एच लुक अप फॉर्जेंटल वर्टिकल दोनों जलता है इसके बाद माल लेजिए कि मेरे पास जो डेटा है उसमें आईडी बीज में अब यहां पे वी लुक अप नहीं लग सकता तो कि वी लुक अप कभी भी लैप मौश कॉर्म चलता मतर्व इससे आगे का डेटा उठा देगा पीसे डेटा नहीं उठाएग अगर आपके पास डेटेस एक्षड है तो है आप एक्ष्लुक ऊपप इस्थिमाल कर लें इस्फिंख कर LAY sf में अपने मर्जी से पीछा कूण सा कॉलन है और फबैलोग कोन सा कउलन का जाई एउठी है थिक्क है इसको कॉमल किया और लुक अब लेलु को स्लेक्ट लिए जहां पर लुक अब करना है तो क्योंकि मैच जह है रोटिकली और जंटली दोनों चलता है इसका रोड़ नमबर बता देगा कि एक में नमभर क्या थैं इसका है कि मेने क्या बता है कि 105 का रोड़ नमबर क्या है इस Rig Toru फिर इंडेक्स फॉरमूला क्या करता है इंडेक्स फॉरमूला पूरे डीटा को मैने स्भूंसे ज्रीट क्या स्वार्ट करने के बाद 느ب बिताता है कि कौन सा रो नंबर है और कौन सा कॉलन नंबर है तो कॉलन नंबर one two three है जो भी है तुग मैच ऑइंडेक्स कमाइन कर देते हैं तो एक वी लुक अप का तरूल मुला बन जाता है लुक अपर तो इसकी ज़ुरूत में फिर कि सब्सक्राइब नेना होता है कि him जीरो से होती है इस किस आपको एक कम देना पड़ेगा ठीक है तो आपसेट मैच भी ही लगा सकते हैं अब हम अब हम त्रिक्स के बारे में बात करते हैं अगर में पास मुल्टिपल कंडिशन्स हो तो कैसे मैच करें मतलव मुझे पता करना है कि पूजा नौइडा में कितनी कौंटिटी रखता है तो इसको दो तरीके से कर सकते हैं एक तो हमाना फिल्टर फामूला है क्या हैУ इस फिल्टर में útil में मैंसलेक़ किया देट को फिर यहां में पर आता है इंक्लूग include में मैंने इसको select किया गोला कि that is equal to Pooja और इसको bracket के साथ क्या कर दिया separate कर दिया समझे multiply by city को select किया और गोला equal to noira और इसको भी bracket के साथ separate कर दिया तो multiply जो होता है एंड होता है कि और प्लास होता है और इंट्रेप्रेस कीजिए यह देखिए आपके सामने पूड़ा डेटा आगया कि पूजा नोरेडा 65 लेकिन मुझे तो सिर्फ 65 चाहिए था यह दिख्यों आया तो जो डेटा हमने पूड़ा B से D select किया था उसके लेकिन अगर डेटा दो बार तीन बार चार बार हुआ तो उतना बार रिपीट हो जाए और फिल्टर फॉर्मॉला आपके लेटेस सेक्शन में होता है ऐसे केसे में भी लूक अप से भी कर सकते हैं हम एक कॉलम इंसर्ट करेंगे और यहां पे हम क्या करेंगे पूजा को कॉ कि फिर यहां हम भी लूक आप का फॉमम लगाएंगे इसको सेलेक्ट करेंगे डा अगिन सेलेक्ट करेंगे किसको नवडा को और फिर पूर्ण को सेलेक्ट करके पूर्ण यह से लेके इसको सेलेक्ट कॉमा टू कॉमान चीड़ एंट्रेवरेंस को ठीक है क्लियर है कुट आउट इसमें हाँ एक लुक आप से आपको एक कॉलम रखने की जरूरत हेंटारिक लगा सकते हैं एक लुक आपके अंदर इसे मैंने इसको जो मर्ज किया कि इस तरह से हमने कॉमाइन किया पूजा को नटाए के साथ और पूरा का पूरा कॉलम को कम्बाइन कर देंगे डैस लगा के इसे डीए साथ आप कॉमा क्वांटिक चाहिए रिजल्ट है अब तेक नंबर टू अब यहां पर क्या है कि मेरे पास जो नेम है पास जहें कि कुमार सकता है तो इसको लुककाप करने के लिए अब सबस्क्राइब करने के लिए था नटेन के आपुत अब युक्ता के लिए बदा के बस्को यहां प्रेग करके बता दिए तो अगर मैंने a star और सुझीत लगाया तो इसको बुलते and with और मैंने सुझीत star लगाया उसको बुलते start एस लोग कर पर इसका कोई वाथिय नहीं है scope नहीं है अब भी लोग कब से ही करना पड़ेगा अब बात आती है कि माल जो multiple result हुआ तब क्या करेंगे तो इसमें दो चीजें कर सकते हैं जैसे कि मुझे सारी वैलू चाहिए कॉमा के जान पूजा यहां पर क्या है माल लिजे multiple time में पूजा रखता है इसको करने के लिए हम दो तरीके कर सकते दो तिन तरीके हैं से देख लेजिए मुझे यहां पर चाहिए कि पूजा से पूजा का मोहन का 74 कॉमा मीचे एक बार और मोहन ने जो कि 18 है कॉमा इस तरह से कॉमा कॉमा करेंगे चाहिए इसके लिए लुक अप नहीं लगे इसके लिए लगेगा फॉर्मूला टेक्स्ट ज्वाइन टेक्स्ट ज्वाइन किससे ज्वाइन सेपरेटर के चाहिए तो मैंने बोला डिलिविटर में कॉमा चाहिए और ब्लैंक को ट्रू करना मत पूरी है दैन देजिए इफ इफ में हमने बोला कि नाम इस इकॉल तू मोहन और फिर सिलेक्ट करें किसको यह इंद्य को को ब्लैंक यह अ'll कर लाए हमने बहला कि एक वेलू को दूसरे वलाए है और मैं ब्लाइंग रिजल्ट है और ट्रू हो ब्लाइंग हो क्या हो ट्रू हो दर यहां पे एफ लगाया एफ बीटू से बीफोर तरह कि टुड़ा के फुराण नाउ मतलब कि अगर ब्रावर हो इफ क्या करेगा सबको मैंच करेगा ब्रावर हुआ तो उसकी वैलू देगा और हमने ब्लाइंग को इग्नोर करें जितने भी नंबर्स आएंगी उसको यहां पर और इसको हम फिल्टर फॉर्मिले से भी कर सकते हैं फिल्टर हमने डेटा को और हमने बोला इंक्लूड की वैए एक्वाल टू पूज मोहन होना चाहिए इस तरह से लिए आपके पास फॉर्मूला नहीं है कौन सा चिल्टर का यह टेक्ट जाएंगे तो यहां पर हम क्या करेंगे यहां हैं हम यहां लगाएंगे फॉर्मूला काउंट इस का काउंट इ वामा पूजा पहले वाले को कर देंगे और फिर इसको नीचे के तरफ ड्रैग और फिर इसको कॉनकेट करेंगे कुछ इस तरह से पूजा के साथ ठीक है नीचे ड्रैग कर देंगे अब यहां पर मुझे बनानी है सिक्वेंस नंबर कि जितना नाम हो उतना सिक्वेंस आ जाए जितना मैंने सबसे बसे बसे का फिर मोहन है कितना को काउंट एस सांट इस में हमने इसको सलेक्ट कर के मीनवली मैं यह पर वॉण दिया फ्रमां लगा मिप उपर वाली वालू में प्लस वान होने पे ग्रेटर दैन एट है तो ब्लाइंड कर दो नहीं तो वन प्लस वन देके चलो अब यहां पर मैं लगाया हो फॉम्मुला किसका इफ एरर और इसको कॉमा हमने क्लोज कर दिया और नीचे ड्रैक करने से पहले एल्थिनी को फ्रीज कर देता हूँ और इसको नीचे के तरफ ड्रैक कर दो ऑके बैन वी लुक अप लगाते समय स्ट्रियल नंबर के साथ इस मोहन को लिंक कर लिए ताकि वन मोहन टू मोहन प्री मोहन आ जाए और फिर इसको मैच करके कॉमा तू कॉमा जी दो ठीक है अब इतनी अच्छा डैस नहीं डागा ना आगया अब नीचे ड्रैक करने से पहले जी तरी को फ्रीज कर दिजे और नीचे ड्रैक कर दिजे और नीचे एरर आएगा इस आरो जीचे ए है कि कर दो को कि ए-प कर दो हम में हमाट जाए खया है त्रिक प्राइब में पास दो अलगा सीट पे देता आए और मुझे यहां पर लुक अप करनी जो आपने बोले ने सब्सक्राइब तो दी लुकांप किसी भी कंडीशन में दो डेटा के साथ लुक आप नहीं कर सकता great cow लगाते हैं र्लुट कि झाल झाल चलिए वी लुकप नहीं होगा तो इसको हम इस एरर लगाना होगा इस एरर के अंदर हम दूनों वी लुकप लगाते हैं कि वी लुकप वर्ड को हमा देटा वर्म पे चलेगा वामा तू कॉमा जीदो फिर कॉमा अगें वी लुकप लगाया वी लुकप इसको सेलेक किया और इसको सेलेक किया कॉमा देटा पे चलेक और इसको सेलेक करके कॉमा रूख करते हैं मतलग कि आपको इस एप इस एर्र के अंदर लागाने हैं लिफार के अंदर दोनों वी लुकप लगाएं कि मैं लगाए लगाए को दिखाद नहीं है हां मनें बता रहा है वी लुक अपके अंदर कुछ भी लगाई है और यह फैरल कर अंदर डाल जेजिए जी जी बिल्लकोट हां तो मैंने वही मैंने आपको वही तो बोला हूं हां सर बी लुक अपके अंदर चाहे तूब भी लगाए अब यहां जो है इसके अंदर आप जो मर्जी लगाएं उससे इस रहो क्या फर्क पड़ता है कि अपनिया लगा दिया मैच हमने सेलेक्ट किया नेम को और यहां पर डी पेज लेगा इसको स्रेक्ट करें अब दूसरा पर लगा सकते हैं वन वन लगाना पर हम लेकंद एक लगा सब्सक्राइब अब सब्सक्राइब अब कोनों का बोलते हैं बड़े लोगों का साधी थोड़ी एक एक ही अलाओ हुए काड़ एक को मिला देखी लाओ का दूसरे लाओ अब टूसरे अब टूसरे अब मैस में हमने एटू के लिया बीटू करना था इस बीटू एब वन करना था तो आपको शही रहेगा कि आप अलग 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 सेल में लगाए और फिर इसका इसका इस अब थोड़ा साथ के करते हैं कि मेरे पास एक डेटा का लगाए कि एक यहां पर कि एक डेटा का फूल्डर के लिए इस फूल्डर के अंदर में बहुत सारे फाइल है दिख रहे होगा दिख रहे हैं ने सर्थ जी अब बहुत सारे फाइल के अंदर आप देख सकते हैं अब इस में मेरा नाम किसी भी फाइल में हो सकता है जोरी नहीं है कि मेरा नाम किस फाइल में हो सकता है मुझे यहां पर उसका लुक अब ने जीत लिखा अब यहां पर मुझे डेटा चाहिए और डेटा से इस दस बारा पंदरह फाइलों में से किसी हो सकता है इस ने जोट लिए मूलें पर अ गलारा है कि आपको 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 कोई भी लेटा कहीं भी हो सकता है तो मुझे कि हाँ अब मैं यहां पर करूगा कि सारे डेटा को आपस में लुक अप करके कमाइन करके फिर लुक अप करना पड़ेगा जड़ाइए है कि सारे डेटा लुक अप करता हो तो दस लाख रों से जड़ा हो सो हम सीट से डेटा लाना पॉस्वल ही नहीं है तो मुझे कुछ ऐसा करना है कि पीछे ही बैकन में सब कुछ करके दिखा तो यह चीज़े वी लुक अप से तो नहीं होगी देखे कैसे इसको सेलेक किये सेलेक करने के बाद यहां डेटा में चले गाए यहां पर गेट डेटा पर फ्रॉम अदर सोर्सेज में टेबल रेज दिखे लिए ते यहांपे टेबल वन के जगहर पर हम यहांपर रिनेम कर देते हैं यहांपर की रे देते हैं इसका नाप और यहांपर करते लोड एंद प्लोज टू नोटू नेक्षिंट करते हैं क्नेक्शन उनिता करते हैं सब्सेल ने Wh string बार में यह आते हैं और फ्रॉम फाइटा में आके फ्रॉम में करें रहे हैं फ्रॉम फर्था द वाली है उसे को शुंठ करते हैं कि और यहां पर कमाइन और लोट तू कि मुझे डेटा डू नहीं करेंगे तो डेटा आएगा सीट पे और हो सकता है कि सारे फाइलों का डेटा मिला के मेरा फाइल बहुत बराफ हो सकता है इसलिए हम जो है इसको लोट टू कर रहा है और यहीं पर करते हैं और यहां पर करते हैं ओनली क्रियेट कनेक्शन ठीक है अब किसी एक पे क्लिक कीजिए यह की है की पे क्लिक करके एडिट पे क्लिक करने के बाद यह चांच यह आ जाएगी ट्रांसफॉर्म इसको छोड़ दीजिए है यहां हम आते हैं सुजीत हो गया यह आपका नेम होगी ठीक है अब यहां पे डेटा आगे रिफ्रेश कर दीजें रिफ्रेश करते ही पुड़ा स्वाइज है अब मुझे इसमें से इसको लोड करना है तो मैंने यहां पे simple सा लिखा merge query क्या लिखा है merge as new ठीक है merge as new में गया है और मैंने इन दोनों के वीच में relationship क्येड किया कि name और यहां हमने key को select किया और key में इनको select करें ठीक है then ok में हम यहां आते हैं मॉट एजन न्यूट और यहां पर हम की स्रेख करते हैं यहां पर सेलेक्ट करते हैं सब्सक्राइब और यहां पर हम करते हैं यहां पर लेफ्ट आउट और फॉर्स मैचिंग दर सकेंट ठीक है मैंने कि इसका सब कुछ आएगा और सब्सक्राइब जो मैच करेंगा सब्सक्राइब गन्टा कर दिया इसके पुरा डेटा आ गया अब आपको कौन कौन से फिल्ड चाहिए और डिसाइड कर देजिए बजिए इस सारे के साथ आपके डीटा आ गया तो नेम कई बर आ गया है यहां पर देता हूं या चूज कॉलं में जाके प्रेंगे चूज कॉलरंस में जाके मैं यहां से यह वाला नेम डेटा नेम हटा लेगे ठीक है अब इसको राइट क्लिक करके नेम करते हैं यहां पे करते हैं लुक अप डेटा यह जोई नाम देना देगीजिए अब यहां पे मैं करूंगा लोड एन लोज लोड एन लोज टू करूंगा और यहां टेबल पर लोकेशन ले लोगा कि मुझे क्या चाहिए कहां चाहिए एजिसिन शीट और लोगेशन कि आगेशन के जवाब कि अगर मैं पूजा किया तो पूजा करते पूजा नहीं आया तो इसको बीफरेश करने हैं पुझा आगया सर्व सारे फाइलों का पुझा आगया पुझा पुझा आगया मोहन पुझे रिफ्रेश एक बार रिफ्रेश मानना पड़ेगा बस देटा लांट कि या उसके लिए हम यहां पर बटन बगड़ा भी इस्तिमाल कर सकते हैं मुझे रिफीट हैं है जनवरी में नहीं है तो है यह यहां फाइल का नेश्टी मोहन फाइल से फाइल अब और डिक करके हमें रिफ्रेश करना पर तो हम क्या करेंगे यहाँ पर देवलपर में और यहां रिकशुन को माइकर राइट क्लिक करके हम यहां क्या करेंगे रिफ्रेश है निरुक्त खी ए और फिर माइक्रो को स्टॉप कर देंगा यहां पर बटन और इस पर क्लिक करते हैं यहां मैंक्रो वन सेलेक्ट कर लिया यहां पर लिख दिया अपडेट अब देटा ठीक है अब जैसे मैंने मालीजिया पूजा कर दिया इसके जगह पर मुझे अगर पूजा लिए और यहां पर जैसी अपडेट पर क्लिक करूंगा और अपडेट सब्सक्राइब और मैक्रो प्रगामि आती दौर कर सकते हैं तो डेटा को हमने पूरी का गुलने है तो एक ही हो ठीक है अपनी साथ से कुछ बना सकते जो चीजिद नहीं अविलेवल अपड बना लिए प्रिवेसे स्कूब है आगे जब आपके पास एक्सल पर बहुत सारा काम करना बहुत ज़्यदा काम करना एक्सल पर तो उसका यूज करते हैं तो यहां पर कुछ नए फॉर्मिले आए उसके वारे में सब्सक्राइब यह जो नए फॉर्मिले आए उपकल बताओं रहा डेटा समड़ी डाडेक कैसे बनाए फॉर्मिले के थूर्पिक के तुर्पिक अगली अगली ख्लास की फाइल बगरा और वीडियो बगरा मैं आपको बेज देता हूं आपको इसकी प्रैक्टिस कर दो ठीके प्रमीन जी खीटी खीव बुल्म और वोदी खीव